नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग चर्चा कर रहे हैं एक ऐसी समस्या पे जो हर माँ बाप को पता होनी चाहिए, खासकर उन माता पिता को जिनके बच्चे अभी पांच साल से कम उम्र के हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग चर्चा करेंगे H F M D, hand foot mouth disease. जैसे जैसे हम लोग सोशली अवेयर हो रहे हैं, माता पिता अक्सर इस बीमारी का नाम सुन के घबरा जाते हैं क्योंकि नाम इतना लंबा है, Hand Foot Mouth Disease. होता क्या है दोस्तों, ये आमतौर पे बच्चों को होता है जिनकी उम्र पांच साल से कम होती है, और उनको होता है जो बच्चे प्ले ग्रुप स्कूल में जाते हैं या स्कूल में जाने वाले बच्चों में ये ज्यादा होता है। आमतौर में ये अपने आप ठीक भी हो जाता है, लेकिन कभी-कभी जब हम ज्यादा केयरलेस हो जाते हैं तो दिक्कत हो जाती है। इसमें होता क्या है, बच्चे के मुंह में छाले हो जाते हैं, गले में दर्द होने लगता है, खाने पीने में दिक्कत होने लगती है, साथ साथ बुखार होने लगता है, बच्चे की भूख कम हो जाती है। तो ये तो बच्चे की समस्या है। और साथ साथ क्या होता है, पैर के तलवों में, हाथ में, पैरों में छोटे-छोटे दाने आने लगते हैं, जिससे बच्चे को बड़ा रेस्टलेस होने लगता है और माता-पिता भी उसको देख के बड़ा घबरा जाते हैं। दोस्तों, घबराना नहीं है, ये कुछ हमारे ही गलतियां हैं, कुछ हमारी केयरलेसनेस है जिसकी वजह से बच्चे को ये दिक्कत हुई। एक तो छोटे बच्चे जब स्कूल जाते हैं, एक बंद कमरे में रहते हैं, और ये जो डिजीज है Hand Foot Mouth Disease, ये काफी तेजी से स्प्रेड होती है, कॉन्टेक्ट से फैलती है। इसलिए एक इस क्लास में अगर एक बच्चे को है तो दूसरे बच्चे को हो सकता है। तो सबसे पहली सावधानी आप ये याद रखें, अगर आपके बच्चे को ये दिक्कत हो गई है तो अपने बच्चे को स्कूल मत भेजें, उसको घर पे रखें, इससे दूसरे बच्चे भी स्वस्थ रहें, उनको दिक्कत ना हो। ये चीज याद रखिएगा आप। होता क्या है, जब बच्चों को हम लोग टॉयलेट ट्रेनिंग दे रहे होते हैं तो चूंकि ये वायरस खाने से जाता है तो हमारे रेक्टम के थ्रू, पॉटी के थ्रू बाहर आ जाता है, मल के द्वारा बाहर आ जाता है। इसलिए जो बच्चे को पॉटी ट्रेनिंग दे रहे हैं, वॉश करते हैं, उनको भी अपना हाथ प्रॉपर अच्छे ढंग से वॉश करना है। साथ साथ बच्चे को भी हाथ धोने की हमें अच्छी ट्रेनिंग देनी है। इसके साथ साथ जो बच्चे को हमें सिखाना है, जो बच्चे बार बार मुंह में उंगली डाल लेते हैं, हमें उनको मना करना है। बच्चे जो खिलौनों को बार बार मुंह में रख लेते हैं, उनको मना करना है, उन्हें समझाना है। साथ साथ बच्चे जिस जगह पे रहते हैं उस जगह का हमें प्रॉपर हाइजीन मेंटेन करना है, वहां साफ सफाई करना है। बहुत अच्छा हो बच्चे को हम लोग सैनिटाइजर या साबुन से प्रॉपर हाथ वॉश करना सिखा दें, खासकर खाने से पहले, और उसको सिखाएं कि खाते हर समय मुंह में हाथ नहीं डालना है।
इन छोटी छोटी चीज़ों का हमें ध्यान रखना है, बच्चे का विशेष ख्याल रखना है, क्योंकि ये स्कूल गोइंग बच्चों को ज़्यादा होता है, इसलिए जब भी ये दिक्कत हो तो हम अपने बच्चे को स्कूल ना भेजें। और कोई परेशानी हो, इससे ज़्यादा जब दिक्कत हो तो निश्चित तौर पे आप डॉक्टर से मिलने जाएं। लेकिन आम तौर पे HFMD आपका जो है सात दिन के भीतर ठीक हो जाता है, इसमें ज़्यादा कोई परेशानी नहीं होती। इससे ज़्यादा दिक्कत होने पे आप अपने होम्योपैथी।
नमस्कार, अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो फिर इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करिए। और अगर आपको कोई डाउट है तो फिर आप हमारे चैनल के कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिएगा। थैंक्स।